Hello friends, Khushi knitting creation में आपका स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक और टॉप बनाकर लेकर आई हूँ। ये टॉप हम वन ईयर से लेकर फोर ईयर गर्ल के लिए बनाया है और देखिए हमने इसमें ये लीव्स पैटर्न डालकर इसे बनाया है और छोटे छोटे पफ के हमने इसमें देखिए फ्लावर बनाए हैं। बहुत ही प्यारा हमारा ये पैटर्न है। इस पैटर्न में मैंने पहले भी एक वीडियो बनाकर अपलोड की हुई है जो हमने पाँच साल से दस साल की गर्ल के लिए बनाया है। वो भी बहुत ही प्यारी हमारी बनी थी जो हमने एक कलर में बनाया, लेकिन ये छोटा है तो हमने इसे दो कलर में बनाया है। और देखिए इसमें हमने इस तरह से सिंपल रो में बनाकर इसकी लेंथ रखी है। ये हमने पहले एक डबल क्रोशे की रो बनाई है, फिर हमने हाफ डबल क्रोशे की दो रो बनाकर इसमें हमने ये इस तरह से बनाया है। देखिए कितना प्यारा बना है, सिंपल भी हमारा ये। और बाजुओं में हमने देखिए ये एक फ्रंट पोस्ट और एक बैक पोस्ट का हमने इसमें बॉर्डर बनाया है, जिसमें हमने सात रो बनाकर कंप्लीट की है। ऐसे ही सात रो हमने नीचे बनाई है और बनाकर इसकी लेंथ कंप्लीट की है। अगर फ्रेंड्स आपने मेरी पहला वीडियो नहीं देखा है जो मैंने इस पैटर्न में डाला है, उसकी उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, जहाँ से देखकर आप उसमें बना सकते हैं। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको पसंद आएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए हम इस येलो वूल का इस्तेमाल करेंगे और यहाँ पर देखिए हमने नाइन नंबर का क्रोशिया हुक लिया है। देखिए तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए इस तरह से लूप बनाएंगे और चेन बनाना स्टार्ट करेंगे। एक, दो, तीन, चार, इस तरह से हम 84 चेन बनाएंगे। यहाँ पर मैंने चार चेन बना ली है, 80 और बना लेते हैं। देखिए 84 चेन हमारी बनकर कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसे सीधा करेंगे इस तरह से। देखिए इस तरह से सीधा रखेंगे और फर्स्ट चेन के साथ हम यहाँ पर इसे स्लिप स्टिच करेंगे। देखिए इस तरह से तीन चेन बनाएंगे, तीन चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, धागा लेंगे और नेक्स्ट चेन के अंदर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये दो हो गए, फिर से धागा लेंगे, नेक्स्ट चेन में हम फिर से डबल क्रोशिया बनाएंगे। इस राउंड में हम हर एक चेन के अंदर एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। यहाँ पर हमारे ये 84 चेन बनाई थी तो 84 हमारे डबल क्रोशिया बनकर आएंगे। तो इस तरह से राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो गया है। अब हम इसके देखिए इस तरह से हमने यहाँ पर थर्ड चेन में इसे स्लिप स्टिच किया है। अब बनाएंगे एक, दो, तीन चेन लेंगे, धागा लेंगे और हम यहाँ पर फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाएंगे। फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया हम डबल क्रोशिया के नीचे से इस तरह से आगे से बनाएंगे तो ये हमारा फ्रंट पोस्ट हो जाएगा। ये हमने दो बना लिए हैं। अब हम यहाँ से बनाएंगे एक, देखिए इन्हें हम काउंट नहीं करेंगे इन दो डबल क्रोशिया को, इसे हम काउंट करेंगे। ये हमने एक बनाया, फिर से बनाएंगे दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। देखिए ये हमने आठ फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बना लिया है। धागा लेंगे, फिर हम ये नौवां हमारा है इसे हम हाफ रखेंगे, फिर से लेंगे, इसे भी हम हाफ रखेंगे। इन तीनों को हम एक साथ कंप्लीट करेंगे। यहाँ पर देखिए हमने बारह डबल क्रोशिया लिया है। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, बारह डबल क्रोशिया पर हमने ये इतना पैटर्न बनाया है। आगे हम तीन चेन लेंगे, एक, दो, तीन धागा लेंगे, फिर हम नेक्स्ट डबल क्रोशिया में, इसमें हम स्किप नहीं करेंगे डबल क्रोशिया, और बनाएंगे एक हाफ बनाया और फिर से हमने हाफ बनाया, दो हमने हाफ बनाए, इन्हें हम एक साथ कंप्लीट करेंगे। धागा लेंगे, फिर से हम आठ डबल क्रोशिया फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। इसमें हम स्टार्टिंग के और लास्ट के दो दो डबल क्रोशिया हाफ बनाकर उन्हें एक साथ कंप्लीट करेंगे, जिससे हमारे दो डबल क्रोशिया कम हो जाएंगे। ये हमने देखिए इस तरह से चार बना लिया, फिर से बनाएंगे ये पाँच, फिर से बनाएंगे छः, सात, आठ, आठ हमने बना लिया। अब हम दो डबल क्रोशिया को हाफ में बनाएंगे, एक, एक और बनाएंगे दो, इन्हें हम एक साथ कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने स्टार्टिंग में, देखिए स्टार्टिंग में भी दो का एक किया और लास्ट में भी हमने दो का एक किया और बीच में हमने यहाँ पर आठ फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाया है। इसी तरह से बनाते हुए पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसमें देखिए हमने यहाँ पर तीन चेन बनाई है। अब हम यहाँ पर देखिए इसे इस तरह से लेंगे और इसे हम सिंगल क्रोशिया करेंगे। यहाँ पर भी देखिए ये हमारे दो का एक हो गया, एक दो तीन चेन लेंगे, धागा लेकर फिर से हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे और इन दोनों को एक साथ कंप्लीट करेंगे। फिर धागा लेंगे और हम यहाँ पर देखिए पहले हमारे पास आठ हमने फ्रंट पोस्ट बनाए थे, इस राउंड में हम छः बनाएंगे। एक बना लिया, फिर से बनाएंगे दो, फिर से बनाएंगे तीन, चार, पाँच, छः। छः हमने हाफ डबल क्रोशिया बना लिया है। अब देखिए ये हमारे पास दो डबल क्रोशिया बचा है, इसमें हम धागा लेंगे और यहाँ पर हम पहले पर हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे और इसे भी हम हाफ रखेंगे, फिर से बनाएंगे। इन दो डबल क्रोशिया का हम नीचे से धागा निकाल कर बनाएंगे, ये एक हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारे पास तीन लूप आ गए, तीनों को हम एक साथ कंप्लीट करेंगे। फिर से हम यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन, धागा लेंगे और जो हमने ये तीन चेन बनाई थी इसके अंदर हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक बार बनाया, एक बार और बनाया, ये दो हो गए। एक दो तीन चेन लेंगे, धागा लेंगे और हमने जो ये फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाया था, दो का एक किया था, इन दोनों के नीचे से हम इस तरह से धागा लेंगे और हाफ बनाएंगे। फिर से धागा लेंगे, जो हमारा ये next front post double crochet है इसे भी हम हाफ बनाएंगे और इन तीनों को एक साथ कंप्लीट करेंगे। इस तरह से फिर से धागा लेंगे और हम छः डबल क्रोशिया फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। एक दो तीन चार पाँच छः। देखिए ये छः हमने बना लिए। अब हमारे पास देखिए यहाँ पर दो बचे हैं, इनका हम हाफ बनाएंगे। पहले हमने पहले पर हाफ बनाया, फिर हम दूसरे पर हाफ बनाएंगे। इन तीनों को एक साथ कंप्लीट करेंगे, तीन चेन लेंगे और फिर से हम यहाँ पर दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इस तरह से हम बनाते हुए राउंड कंप्लीट करेंगे। और देखिए यहाँ पर हम पेयर काउंट कर लेते हैं, पहले हमारे कितने पेयर बने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात पेयर हमारे यहाँ पर पैटर्न के बने हैं। तो बनाकर राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो चुका है। अब हम यहाँ पर आ गए हैं। तो हम देखिए ये जो हमने चेन बनाई हुई है इसके अंदर हम इसे स्लिप स्टिच करेंगे इस तरह से, और हम धाग इस क्रोशिया को हम इस तरह से इन दोनों धागों के नीचे, सॉरी डबल क्रोशिया के नीचे से निकालेंगे और सिंगल क्रोशिया करेंगे। इसे हम एक चेन काउंट करेंगे, दो चेन और बनाएंगे, ये दो हो गई। देखिए फिर से धागा लेंगे और इस डबल क्रोशिया को बनाएंगे। देखिए पिछले राउंड में हमने छः डबल क्रोशिया बनाया था, इस राउंड में हम चार बनाएंगे। धागा लेंगे, ये हम पहला डबल क्रोशिया बनाएंगे, इन्हें हम काउंट नहीं करेंगे, एक हो गया। फिर से बनाएंगे दो, फिर से बनाएंगे तीन और फिर से बनाएंगे चार। ये हमने देखिए चार डबल क्रोशिया बना लिया है। धागा लेंगे और हम ये जो दो डबल क्रोशिया हमारे बचे हुए हैं इन्हें हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। पहले को हम हाफ बनाया, दूसरे के धागे, दूसरे के नीचे से धागा निकालेंगे, इसे भी हम हाफ बनाएंगे और एक साथ इन तीनों को हम कंप्लीट करेंगे। फिर से हम यहाँ पर एक दो तीन चेन लेंगे, धागा लेंगे। देखिए ये जो दो डबल क्रोशिया बनाया था इन्हें हम फ्रंट पोस्ट बनाएँगे इस तरह से। वन डबल क्रोशिया को फ्रंट पोस्ट बनाया, धागा लेंगे, फिर सेकंड को हम फ्रंट पोस्ट बनाएँगे इस तरह से। तीन चेन लेंगे, एक दो तीन, और हम इन धागों, दो डबल क्रोशिया है इनके नीचे से इस तरह से निकालेंगे, हाफ बनाएँगे, फिर हम इस डबल क्रोशिया के नीचे से निकालेंगे और हाफ बनाएँगे। इन तीनों को हम एक साथ कंप्लीट करेंगे। फिर धागा लेंगे, नेक्स्ट में हम वन डबल क्रोशिया, ये दो तीन चार, धागा लेंगे, इन दोनों को फिर से हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। हाफ में बनाया, फिर से हाफ बनाया, इन तीनों धागों को एक साथ कंप्लीट करेंगे। एक दो तीन चेन लेंगे, धागा लेंगे और इन्हें भी हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे जैसे कि हमने ये बनाया। इस तरह से बनाते हुए राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो गया है। अब हमने देखिए इसे यहाँ पर बीच में ज्वाइंट किया है। इसकी दोनों डबल क्रोशिया के नीचे से हम देखिए इस तरह से धागा निकालेंगे और बनाएंगे। ये हमारी एक चेन हो गई, दो तीन, तीन हमने चेन बना ली है। धागा लेंगे, अगले वाले डबल क्रोशिया को हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। ये दो हो गया। अब हम इन्हें काउंट नहीं करेंगे। देखिए पहले राउंड में हमने यहाँ पर आठ डबल क्रोशिया फ्रंट पोस्ट बनाया था, फिर हमने छः बनाए, अब हमने चार बनाए। अब हम यहाँ हमारा लास्ट है तो यहाँ पर हम दो बनाएंगे। देखिए एक बार हमने बनाया, एक और बनाया, ये दो हो गए फ्रंट पोस्ट बनाए। लास्ट में हमारे पास ये दो बचे हैं, इन दोनों को हम हाफ हाफ बनाएंगे। हाफ बनाया, फिर से हम इस डबल क्रोशिया को भी हाफ बनाएंगे, इन तीनों को एक साथ कंप्लीट करेंगे। देखिए अब हम तीन चेन बनाएंगे, धागा लेंगे और जो हमने ये दो डबल क्रोशिया बनाया था, देखिए पहले डबल क्रोशिया पर हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे फ्रंट पोस्ट, एक बार बनाया, धागा लेंगे, फिर से बनाएंगे, ये दो हो गया। अब हम इसमें तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन, धागा लेंगे और हम यहाँ पर फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया दो बनाएंगे। ये दो बनाया, एक दो तीन चेन लेंगे और हम यहाँ पर फ्रंट पोस्ट बनाएंगे हाफ, फिर सेकंड डबल क्रोशिया पर बनाएंगे हाफ। अब हमारे पास तीन लूप है, तीनों को हम एक साथ कंप्लीट करेंगे। धागा लेंगे और हम यहाँ पर फ्रंट पोस्ट बनाएंगे एक दो, यहाँ पर दो हमने फ्रंट पोस्ट बनाए हैं। अब ये लास्ट में दो बचे हैं, इन दोनों को हम एक करेंगे, हाफ बनाया, फिर से हम हाफ बनाएंगे और इन तीनों को एक साथ कंप्लीट करेंगे। एक दो तीन चेन लेंगे और यहाँ पर हम फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाएंगे दो बार। देखिए इसी तरह से हम राउंड कंप्लीट करेंगे जैसे हमने यहाँ पर बनाया था, सेम ऐसे ही राउंड कंप्लीट करेंगे।
देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो गया है। अब हम फिर से इसके एंड में है और इसे हम इस चेन के साथ यहाँ पर स्लिप स्टिच करेंगे इस तरह से। और अब फिर हम धागा लेंगे, सॉरी धागा नहीं लेंगे, दोनों डबल क्रोशिया के नीचे से इस तरह से हम निकालेंगे। एक हो गया, दो, तीन, फिर हम इस डबल क्रोशिया को बनाएंगे। देखिए अब फिर इन दोनों का हम एक करेंगे, हाफ बनाएंगे, फिर से हम हाफ बनाएंगे और इन तीनों को एक साथ कंप्लीट करेंगे। यहाँ पर देखिए हमारे डबल क्रोशिया ख़त्म हो गए हैं यहाँ पर। अब हम इसमें देखिए एक, दो, तीन चेन बनाई है, धागा लेंगे और जो ये हमारा डबल क्रोशिया है, देखिए ये दो थे, जो ये नीचे वाला है इस पर हम दो बार बनाएंगे, नीचे वाले पर बनाएंगे हम, जो हमने पहले बनाया था उसके ऊपर हमने एक बार बनाया, धागा लेंगे और फिर से बनाएंगे इसके अंदर। ये हमने देखिए दो बार बना लिया है, धागा लेंगे और फिर हम इस पर एक बार बनाएंगे। देखिए अब हम यहाँ पर दो चेन बनाएंगे, दो चेन बनाई, ये हमारे तीन चेन बनाई थी हमने, एक चेन यहाँ पर छोड़ेंगे, एक यहाँ पर, और बीच वाले में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से हम यहाँ पर दो चेन लेंगे, धागा लेंगे और यहाँ पर ये देखिए अंदर की तरफ है डबल क्रोशिया, इस पर हम एक बार बनाएंगे और ये हमारा बाहर है तो इस पे हम दो बार बनाएंगे, एक बार बनाया, एक बार और बनाएंगे। तो देखिए ये कुछ इस तरह से हमने बनाया तीन डबल क्रोशिया। पहले हमारा एक था, एक के ऊपर हमने दो बनाए और दो के अंदर हमने अब तीन बार डबल क्रोशिया बना लिया है। अब फिर से हम यहाँ पर तीन चेन लेंगे, एक दो तीन, धागा लेंगे और हम इन दो डबल क्रोशिया का हाफ बनाएंगे, फिर हम नेक्स्ट में हाफ बनाएंगे, इन तीनों को एक साथ कंप्लीट करेंगे, फिर से धागा लेंगे, नेक्स्ट डबल क्रोशिया को हम हाफ लेंगे, फिर से नेक्स्ट डबल क्रोशिया को हम हाफ बनाएंगे और तीनों को एक साथ कंप्लीट कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से ये हमारा बन जाएगा और यहाँ पर हमारे देखिए सारे डबल क्रोशिया ख़त्म हो गए हैं। अब फिर से हम यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे और यहाँ पर हम देखिए ये पहला डबल क्रोशिया, इसके ऊपर हम दो बार बनाएंगे, एक बार बनाया, एक बार और बनाएंगे, दो हो गया। बीच वाले पर हम एक बनाएंगे, ये तीन डबल क्रोशिया हो गए, दो चेन लेंगे और इन बीच वाली चेन पर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। इस तरह से डबल क्रोशिया, दो चेन और यहाँ पर देखिए ये दो डबल क्रोशिया, पहले वाले पर हम एक बार बनाएंगे और दूसरे पर हम दो बार बनाएंगे। इसी तरह से बनाते हुए हम ये राउंड कंप्लीट करेंगे।
ये देखिए इस तरह से, इस तरह से बनेगा। देखिए अब हम यहाँ पर आ गए हैं, फिर से इस चेन के अंदर हम स्लिप स्टिच करेंगे, इसके नीचे से निकालेंगे एक दो तीन और इसके नीचे से भी हम धागा निकाल कर कंप्लीट करेंगे इस तरह से। फिर हम बनाएंगे एक दो तीन चेन लेंगे, यहाँ पर हम फिर से दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक बार बनाया, फिर से बनाएंगे, दो हो गया। अब ये दो है, इनके ऊपर हम एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक फिर से बनाएंगे, ये हमारे चार हो गए। देखिए एक दो, यहाँ पर हम फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इस तरह से एक दो तीन चेन लेंगे और हम फिर यहाँ पर फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर हम यहाँ पर दो चेन लेंगे और हम पहले दो पर एक एक बनाएंगे, एक बार बनाया, फिर से हमने एक बार बनाया। अब ये हमारा एक बचा है, इसके ऊपर हम दो बार बनाएंगे, एक बार बनाया, एक बार और बनाया। देखिए इस तरह से, इस तरह से हमारा ये बन गया। अब हम फिर बनाएंगे एक दो तीन चेन लेंगे। देखिए ये दो डबल क्रोशिया है, इनका हम एक करेंगे, हाफ रखा, फिर से बनाया, इसे भी हमने हाफ रखा, तीनों को एक साथ कंप्लीट किया। फिर से तीन चेन लेंगे, पहले वाले पर हम दो बार बनाएंगे, एक दो, फिर हम एक एक बार बनाएंगे, एक दो। देखिए यहाँ पर पहले एक था, फिर दो हुए, फिर तीन, अब हमारे पास ये चार हो गए। दो चेन लेंगे और इसके ऊपर हम डबल क्रोशिया, एक दो तीन चेन लेंगे और फिर से हम यहाँ पर वन डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये हमारी देखिए एक वी बन गई है। फिर से दो चेन लेंगे, पहले वाले पर हम एक बनाएंगे, फिर दूसरे वाले पर हम एक बनाएंगे और तीसरे पर हम दो बार बनाएंगे। देखिए इस तरह से, इस तरह से राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए यहाँ पर हमारा राउंड कंप्लीट हो गया था और अब हम इसे इसके नीचे से निकालेंगे। तीन चेन बनाएंगे डबल क्रोशिया की हाइट के लिए और तीन चेन हम इसमें गैपिंग के, तो हमने यहाँ पर टोटल छः चेन बनाई है। धागा लेंगे और यहाँ पर हम एक डबल क्रोशिया, फिर से डबल क्रोशिया। अब हमें यहाँ पर कोई भी डबल क्रोशिया नहीं बढ़ाना है, चार के ऊपर हमें चार डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से। ये हमने पाँच चेन, सॉरी छः चेन बनाई है, तीन डबल क्रोशिया की हाइट की और तीन हम गैपिंग के लिए। तो यहाँ पर हमने छः बनाई है, फिर चार डबल क्रोशिया के ऊपर चार डबल क्रोशिया, फिर हम यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे और यहाँ पर तीन चेन बनानी है। यहाँ पर पहले हमने दो बनाई थी, इस राउंड में हम तीन बनाएंगे। डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया, एक दो तीन चेन लेंगे और फिर से हम यहाँ पर डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक दो तीन चेन लेंगे और ये जो चार डबल क्रोशिया है इसके ऊपर हम चार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक बार बना लिया, ये हमने दो, फिर से बनाएंगे तीन, फिर से बनाएंगे चार। देखिए इस तरह से। फिर तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन, और यहाँ पर हम दोनों डबल क्रोशिया के ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। फिर हम एक दो तीन और यहाँ पर चार डबल क्रोशिया के ऊपर हम चार डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इस तरह से। नेक्स्ट के ऊपर भी डबल क्रोशिया, फिर से डबल क्रोशिया, एक दो तीन चेन लेंगे, फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया, एक दो तीन, फिर से फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया, एक दो तीन और यहाँ पर चार डबल क्रोशिया के ऊपर चार डबल क्रोशिया। इसी तरह से बनाते हुए राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए इस तरह से। देखिए राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है और हम यहाँ पर आ गए हैं। देखिए ये तीन चेन हम छोड़ेंगे, एक दो तीन, और फोर्थ चेन में हम इस तरह से इसे स्लीव स्टिच करेंगे। फिर से इसके नीचे से निकालेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः, छः चेन बनाई है हमने, धागा लेंगे और ये जो हमारे चार डबल क्रोशिया है इन्हें हम हाफ बनाएंगे। एक बार बनाया, फिर से दो तीन चार। देखिए इन चारों को हम एक साथ कंप्लीट करेंगे। एक दो तीन चेन बनाएंगे और यहाँ पर देखिए जो हमने तीन चेन ली थी यहाँ पर हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक दो तीन। देखिए इस तरह से फिर से एक, दो, तीन चेन लेंगे और यहाँ पर हम बीच में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से तीन चेन लेंगे और यहाँ पर हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन। अब फिर से एक, दो, तीन चेन लेंगे और इन चार डबल क्रोशिया का हम एक करेंगे। एक, दो, तीन, चार। इन चारों को हम एक साथ कंप्लीट करेंगे। देखिए इस तरह से। फिर से एक, दो, तीन और यहाँ पर ये डबल क्रोशिया एक है, इस पर हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। एक, दो, तीन। देखिए जैसे हमने यहाँ पर बनाया है, देखिए सेम ऐसे ही हम यहाँ पर बनाएंगे। इन चार डबल क्रोशिया का हम एक करेंगे। एक, दो, तीन, चार। इनको एक साथ कंप्लीट करेंगे। एक, दो, तीन। यहाँ पर हम तीन बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक बनाया, दो, फिर से बनाएंगे तीन, तीन बार हो गया। एक, दो, तीन। धागा लेंगे, यहाँ पर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन। यहाँ पर हम फिर से तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन। एक, दो, तीन चेन लेंगे और चार डबल क्रोशिया का हम एक करेंगे। एक, सॉरी हाफ बनाना है, इन चारों का हमने एक करना। ये देखिए इस तरह से एक, दो, तीन। तो देखिए इस तरह से हमारा अगला राउंड बनेगा। ये सेम ऐसे ही बनाते हुए राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। तीन चेन बनाएंगे और यहाँ पर हम देखिए ऊपर से काउंट करेंगे। एक, दो, तीन। थर्ड चेन में हम यहाँ पर इस तरह से स्लिप स्टिच करेंगे, नीचे से इसके निकालेंगे और छः चेन बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः चेन बनाई है, इसे हम छोड़ देंगे अब और यहाँ पर बनाएंगे। ये जो हमारा पहला डबल क्रोशिया है इस पे हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, एक और बनाएंगे, ये दो हो गई। धागा लेंगे और फिर से हम यहाँ पर डबल क्रोशिया, डबल क्रोशिया, देखिए ये चार हो गए। अब हम एक, दो, तीन चेन लेंगे। जो ये हमारा एक डबल क्रोशिया है इसके ऊपर हम वी बनाएंगे। वन डबल क्रोशिया, तीन चेन और वन डबल क्रोशिया।
देखिए इस तरह से, सॉरी यहाँ पर हम दो चेन बनाएंगे। यहाँ पर हमने चार डबल क्रोशिया बनाने के बाद दो बनानी है। देखिए नीचे भी हमने यहाँ पर ये दो चेन बनाई थी, नीचे दो चेन बनाई थी, तो यहाँ पर दो चेन बनाई है, वन डबल क्रोशिया, दो सॉरी तीन चेन और वन डबल क्रोशिया। एक दो चेन लेंगे और यहाँ पर पहले दो पर हम एक एक बनाएंगे, एक बनाया, फिर से एक बनाया, दो। अब हम ये लास्ट है, लास्ट पर हम दो बार बनाएंगे तो ये हमारे चार हो जाएंगे। देखिए अब हम यहाँ पर है ये वाला राउंड बना रहे हैं, हमने यहाँ पर चार बना लिए। उसके बाद हम देखिए एक एक के ऊपर एक एक बनाएंगे, ये चार डबल क्रो। उसके बाद हमने बनाया था, इस वी के बाद हमने बनाए थे चार डबल क्रोशिया के ऊपर हमने चार चार डबल क्रोशिया बनाया था, उसमें हमने कोई भी चेंज नहीं किया था, ना ही डबल क्रोशिया बढ़ाया था। और फिर हम यहाँ वी के ऊपर आए थे, जो ये वी है इसके ऊपर आएंगे तो यहाँ पर वन डबल क्रोशिया, तीन चेन और वन डबल क्रोशिया हमने बनाया था। तो इसी तरह से हम ये राउंड भी कंप्लीट करेंगे। एक बार और देख लेते हैं। तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन, धागा लेंगे और यहाँ पर वन डबल क्रोशिया बनाएंगे फ्रंट पोस्ट। फिर से एक दो तीन चेन लेंगे और यहाँ पर हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे इस पहले चेन के ऊपर दो बार, एक, एक बार और बनाएंगे दो, फिर हम एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक बार बनाया, एक बार और बनाएंगे। अब यहाँ पर दो चेन लेंगे और वन डबल क्रोशिया के ऊपर हम वी बनाएंगे, वन डबल क्रोशिया, तीन चेन, फिर से वन डबल क्रोशिया, एक दो तीन, सॉरी दो लेनी है, दो चेन लेंगे और यहाँ पर पहले दो पर हम एक एक बनाएंगे और तीसरे पर हम दो बार बनाएंगे। पूरा राउंड इसी तरह से बनाते हुए हम कंप्लीट करेंगे। और इसके बाद जो नेक्स्ट राउंड बनाएंगे हम, उसमें हम चार डबल क्रोशिया के ऊपर चार डबल क्रोशिया बनाएंगे, तीन चेन लेंगे और इस डबल क्रोशिया के ऊपर हम one double crochet front post और यहाँ पर भी बीच में हम तीन की गैपिंग लेंगे। जैसे देखिए हमने ये वाला राउंड बनाया था, सेम ऐसे ही हम ये दो राउंड बनाकर कंप्लीट करेंगे। देखिए राउंड हमारे बनकर कंप्लीट हो चुके हैं और ये देखिए इस तरह से हमने राउंड बनाया है। अब आगे देखिए इसमें हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम छः चेन बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः, छः चेन बनाई है, धागा लेंगे और यहाँ पर हम अब देखिए वी बनाएंगे। जो हम ये वन डबल क्रोशिया बना रहे थे फ्रंट पोस्ट, यहाँ पर हम वी बनाएंगे।
छः डबल क्रोशिया बनाया है, फिर हमने यहाँ पर वन डबल क्रोशिया बनाया। तो ये देखिए इस तरह से वी बन गई। एक, दो, तीन चेन बनाएँगे, धागा लेंगे। अब हम इन चार डबल क्रोशिया का एक करेंगे। पहले को हमने हाफ बनाया, दूसरे को भी हमने हाफ बनाया, तीसरे को भी हाफ बनाया और फोर्थ को भी हाफ बनाया। इन्हें हम एक साथ कंप्लीट करेंगे इस तरह से। एक, दो, तीन चेन लेंगे, धागा लेंगे और यहाँ पर हम वन डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर से बनाएंगे। ये हमें टोटल तीन डबल क्रोशिया बनाना है। देखिए तीन बना लिया, एक, दो, तीन चेन लेंगे और यहाँ पर हम डबल क्रोशिया वन बनाएंगे। देखिए इस तरह जैसे हमने यहाँ पर बनाया था, यहाँ पर बनाया था, वन डबल क्रोशिया बनाया। एक, दो, तीन चेन लेंगे और फिर हम यहाँ पर तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन। देखिए इस तरह से यहाँ पर भी हमने वी बनाई इस तरह से। तीन चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, धागा लेंगे। चार डबल क्रोशिया है, इनका हम एक करेंगे। वन डबल क्रोशिया, दो, तीन, चार, चारों को एक साथ कंप्लीट करेंगे। एक, दो, तीन चेन लेंगे और फिर हम यहाँ पर देखिए ये जो डबल क्रोशिया है इसके ऊपर हम वी बनाएंगे। वन डबल क्रोशिया, तीन चेन और वन डबल क्रोशिया। इस तरह से बनाते हुए राउंड कंप्लीट करेंगे। राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो चुका है और देखिए इसका लुक कुछ इस तरह से बनकर आया है। अब आगे देखिए इसमें हम क्या करेंगे, यहाँ पर ये देखिए हमने तीन चेन बनाई थी और यहाँ पर देखिए एक, दो, तीन, थर्ड चेन में हम इसे स्लीव स्टिच करेंगे इस तरह से। अब हम इसके नीचे से निकालेंगे और चार चेन बनाएंगे। एक हमने बना ली है, दो, तीन, चार, चार चेन हमने तीन डबल क्रोशिया की, एक हमें गैपिंग के लिए, तो चार हो गई है, फिर वन डबल क्रोशिया। तो यहाँ पर देखिए एक वी बन जाएगी हमारी छोटी सी। देखिए इस तरह से एक वी बन गई है। अब हम बीच में तीन चेन लेंगे, एक, दो, तीन, धागा लेंगे और यहाँ पर इस डबल क्रोशिया के ऊपर हम वी बनाएंगे। One double crochet, one chain और वन डबल क्रोशिया इस तरह से।
एक, दो, तीन, तीन चेन ली है। अब देखिए यहाँ पर जो ये हमारा पहला डबल क्रोशिया, इसके ऊपर हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक बार बनाया, एक बार और बनाएंगे, दो हो गए, फिर से बनाएंगे। अब हम एक एक बनाएंगे तो यहाँ पर हमारे पास ये चार हो जाएंगे। देखिए इस तरह से एक, दो, तीन चैन लेंगे, वन डबल क्रोशिया, तीन चेन और वन डबल क्रोशिया, एक, दो, तीन, और यहाँ पर हम पहले दो डबल क्रोशिया पर एक एक बनाएंगे, एक, दो, और लास्ट पे हम दो बार बनाएंगे, एक, दो, चार हो गए। एक, दो, तीन चेन लेंगे और यहाँ पर देखिए इस डबल क्रोशिया के ऊपर हम वी बनाएंगे, one double crochet, one chain और वन डबल क्रोशिया, तीन चेन बनाएंगे। फिर से हम यहाँ पर वन डबल क्रोशिया बनाएंगे, one double crochet, one chain, one double crochet. फिर से एक, दो, तीन चेन बनाएंगे और यहाँ पर हम दो बनाएंगे, इस पर हम एक एक बनाएंगे, तीन चेन लेंगे, फिर हम यहाँ पर वी बनाएंगे और फिर हम आगे ऐसे ही बनाते हुए देखिए, देखिए ऐसे इस तरह से बनाते हुए राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो गया है। अब हम यहाँ पर आ गए हैं। इसमें हमने देखिए एक चेन की गैपिंग ली थी तो ऊपर से एक चेन छोड़ेंगे और सेकंड चेन में हम यहाँ पर इसे इस तरह से स्लीव स्टिच करेंगे। अब देखिए यहाँ पर हम नीचे से लेंगे और पांच चेन बनाएंगे, तीन चेन डबल क्रोशिया के और दो चेन हम गैपिंग के लिए। ये दो हो गई, तीन, चार, पाँच, तो फिर हम यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। देखिए ये हमारी एक वी बन जाएगी। देखिए फिर हम एक, दो, तीन चेन ली है और यहाँ पर हम फिर से डबल क्रोशिया, दो चेन और डबल क्रोशिया, देखिए ये बना। फिर से बनाएंगे, एक, दो, तीन चेन लेंगे और यहाँ पर हम चार डबल क्रोशिया के ऊपर हम चार डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक बन गया, ये दो, फिर से बनाएंगे तीन, फिर से बनाएंगे चार, चार ये बन गया। अब हम फिर से देखिए आगे हम इसमें दो चेन बनाएंगे, सॉरी तीन चेन लेंगे और धागा लेंगे और यहाँ पर देखिए वन डबल क्रोशिया बनाएंगे फ्रंट पोस्ट, एक चेन लेंगे, फिर हम यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक चेन लेंगे, फिर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर से एक चेन लेंगे और ये हम फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाएंगे। यहाँ पर देखिए हमने ये चार बनाया है।
फिर से तीन चेन बनाएंगे और ये जो चार डबल क्रोशिया इनके ऊपर हम एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इस तरह से। फिर लेंगे तीन चेन बनाएंगे और यहाँ पर हम वन डबल क्रोशिया, दो चेन और वन डबल क्रोशिया, फिर तीन चेन लेंगे और वन डबल क्रोशिया, दो चेन, वन डबल क्रोशिया, एक दो तीन चेन लेंगे और फिर हम चार डबल क्रोशिया के ऊपर चार बनाएंगे। यहाँ पर हम one double crochet, one chain, फिर one double crochet, one chain, one double crochet, one chain, इस तरह से हम यहाँ पर चार बनाएंगे। देखिए जैसे हमने यहाँ पर बनाया, इस तरह से बनाते हुए हम राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पर हमने इसे थर्ड चेन के साथ स्लीव स्टिच किया है। अब फिर से हम यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे। देखिए इस तरह से हमने तीन चेन बनाई, धागा लेंगे और देखिए यहाँ पर जहाँ पर हमने इसे ज्वाइंट किया है इसी के अंदर हम पांच बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक हमारी ये थ्री की चेन हो जाएगी, तो टोटल हम छः बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए दो हो गए, फिर से बनाएंगे तीन, चार, पाँच, देखिए छः हमने यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाया। अब हम इसे यहाँ पर ये जो हमारी थर्ड चेन है, देखिए एक दो तीन, थर्ड चेन में से इस तरह से हम इसे बाहर निकालेंगे और यहाँ पर ये देखिए हमने एक पफ बना लिया है। अब हम यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन, धागा लेंगे और यहाँ पर हम फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से, एक दो तीन, और फिर हम यहाँ पर फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो तीन, और धागा लेंगे और फिर हम यहाँ पर छः बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः। छः बार हमने बनाया है। पहले डबल क्रोशिया की जो ये चेन है इसके अंदर से हम देखिए इस धागे को बाहर निकालेंगे, एक दो तीन चेन लेंगे और फिर हम ये जो हमारे चार डबल क्रोशिया इनका हम एक करेंगे। तो पहले हाफ बनाएंगे, दूसरे डबल क्रोशिया को भी हाफ, तीसरे को भी हम हाफ बनाएंगे और चौथे को भी। अब इन चारों को हम एक साथ कंप्लीट करेंगे। एक दो तीन चेन लेंगे और यहाँ पर हम सिंपल डबल, ये फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो, तीन, चार। देखिए इस तरह से बना है हमारा ये आगे। एक, दो, तीन, ये जो चार डबल क्रोशिया है इनका हम एक करेंगे। एक, दो, तीन, चार, चारों को एक साथ कंप्लीट करेंगे। एक, दो, तीन। और अब देखिए फिर से हम यहाँ पर आ गए जो हमने दो वी बनाई थी, इनके पहले वालों पर हम पफ बनाएंगे और दोनों को हम सिंपल बनाएंगे। तो यहाँ पर इस चेन के अंदर हम छः बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। कंप्लीट करेंगे। एक, दो, तीन और यहाँ पर हम फ्रंट पोस्ट डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, फिर से हम यहाँ पर बनाएंगे। एक, दो, तीन और यहाँ पर हम फिर से ये पफ बनाएंगे छः डबल क्रोशिया का। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। पहले डबल क्रोशिया के साथ हम इसे स्लिप स्टिच करेंगे। एक, दो, तीन आगे बनाएंगे। देखिए इस तरह से हमारा ये पैटर्न बनेगा। देखिए इस तरह से बनाते हुए राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो गया है। अब हम इस फ्लावर के बीच में देखिए जो हमने ये फर्स्ट चेन बनाई थी इसके अंदर हम स्लिप स्टिच करेंगे, फिर नेक्स्ट चेन के अंदर स्लिप स्टिच करेंगे, फिर इस चेन के अंदर। देखिए इस तरह से ये हमारा जॉइंट हो गया। अब हम यहाँ पर फिर से एक, दो, तीन डबल क्रोशिया बनाए, तीन चेन बनाई, तो यहाँ पर हम छः डबल क्रोशिया बनाएंगे। दो हो गए, तीन, चार, पाँच, छः। थर्ड चेन के साथ स्लिप स्टिच करेंगे। एक, देखिए यहाँ पर हमने एक चेन बनाई है, डबल क्रोशिया, एक चेन, और अब हम इसके ऊपर छः बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। पहले डबल क्रोशिया की चेन में से निकालेंगे। एक, दो, तीन, चार, चार चेन बनाई है। अब हम इस डबल क्रोशिया के ऊपर यहाँ पर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इस तरह से। देखिए यहाँ पर इस तरह से पफ बन गया। यहाँ पर हमने डबल क्रोशिया बनाया। अब फिर तीन चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, तीन चेन बनाई है। अब यहाँ पर दो डबल क्रोशिया का हम एक करेंगे, एक बनाया, होल्ड किया, फिर दूसरा बनाया, इसे भी हमने होल्ड किया। अब इन तीनों धागों को हम एक साथ कंप्लीट करेंगे, फिर से धागा लेंगे और इन दो डबल क्रोशिया को भी हम एक बना लेंगे। देखिए इस तरह से ये इस तरह से बन गया। एक, दो, तीन, तीन बार चेन लिया है हमने और यहाँ पर हम डबल क्रोशिया, फिर से चार चेन, एक, दो, तीन, चार, और यहाँ पर हम इसके ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे छः बार। एक बार बना, दो, तीन, चार, पाँच, छः। देखिए अब हम यहाँ पर एक चेन लेंगे, बीच में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर से एक चेन लेंगे और यहाँ पर हम छः डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए ये छः डबल क्रोशिया हमने बना लिया। फर्स्ट चेन के साथ हम स्लिप स्टिच करेंगे। देखिए इस तरह से, इस तरह से हमने ये पफ बना लिया है। देखिए इस तरह से बनाते हुए राउंड कंप्लीट करेंगे। तक हमने बना लिया था। अब ये हमारा एक डबल क्रोशिया है, इसके अंदर फिर से हम पफ बनाएंगे। तो यह तीन चेन बना ली है। अब हम पांच डबल क्रोशिया और बना लेंगे। ये दो हो गए, तीन, चार, पाँच, छः। देखिए छः डबल क्रोशिया हमने बना लिया है। अब हम इसमें थर्ड चेन के साथ इसे स्लिप स्टिच करेंगे। देखिए इस तरह से ये हमारा पफ बन गया। अब हम यहाँ पर देखिए चेन बनाएंगे, तीन चेन बनाएंगे यहाँ पर, एक, दो, तीन, सॉरी दो चेन बनाएंगे यहाँ पर हम दो चेन बनाएंगे। और यहाँ पर हम देखिए जो ये हमारी चेन बनी हुई है इसमें हम तीन बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन तीन हमने बना लिया, एक हम यहाँ बीच में बनाएंगे, चार और दो, तीन हम यहाँ बनाएंगे, तो टोटल हमने यहाँ पर सात बनाई है। देखिए इस तरह से तीन हमने यहाँ बनाई, एक बीच में बनाई और तीन हमने यहाँ पर बनाई, तो ये सात हो गए। अब हम फिर से दो चेन लेंगे और यहाँ पर हम ये जो हमने लीव्स बंद किया था यहाँ ही पहले पर एक बार डबल क्रोशिया बनाया हाफ, फिर हम सेकंड में बनाएंगे हाफ, इसे एक साथ कंप्लीट करेंगे। ये इस तरह से हो गया। एक दो चेन लेंगे और फिर से हम यहाँ पर सात बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। पहले हम तीन बनाएंगे, एक दो तीन, फिर हम इसके ऊपर डबल क्रोशिया, फिर हम यहाँ पर तीन डबल क्रोशिया, एक दो तीन, एक दो चेन लेंगे और अब ये एक डबल क्रोशिया, इसके ऊपर हम पफ बनाएंगे जिसमें हम छः डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए छः डबल क्रोशिया हमने बना लिया। फर्स्ट डबल क्रोशिया के साथ हम इसे स्लीव स्टिच करेंगे, एक दो चेन लेंगे और फिर हम यहाँ पर सात डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो तीन, चौथा डबल क्रोशिया हम इस डबल क्रोशिया के ऊपर बनाएंगे, तीन डबल क्रोशिया हम यहाँ पर बनाएंगे, एक दो तीन, दो चेन लेंगे और फिर हम इस लीव्स को कंप्लीट करेंगे। हाफ डबल क्रोशिया बनाया, फिर से हाफ डबल क्रोशिया बनाया, इसे हम एक साथ कंप्लीट करेंगे और फिर से हम दो चेन लेंगे और यहाँ पर हम सात डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसी तरह से बनाते हुए देखिए जैसे हमने यहाँ बनाया है, इस तरह से बनाते हुए हम ये पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए यहाँ पर ये हमने इसे ज्वाइंट किया है इस लूप के अंदर। अब हम इसे यहाँ पर बीच में लेकर आएंगे इस तरह से और चेन बनाएंगे तीन, एक दो तीन धागा लेंगे, फिर से हम यहीं पर डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये हमने यहाँ पर दो डबल क्रोशिया बना लिया है, धागा लेंगे और ये सात डबल क्रोशिया है, इनमें हम हर एक के अंदर एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। इस तरह से देखिए सात डबल क्रोशिया के अंदर हम सात डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए इस तरह से ये हमारे सात हो गए। फिर देखिए आगे हमारी ये चेन है, यहाँ पर हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो, दो हो गए। फिर यहाँ पर देखिए ये हमने दो डबल क्रोशिया का एक किया था, तो इस पे भी हम नीचे से इस तरह से लेकर आएंगे और एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर हम यहाँ पर ये चेन है, यहाँ पर भी हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे।
फिर से ये सात डबल क्रोशिया हर एक चेन के अंदर एक एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए यहाँ पर आ गई हैं, यहाँ पर भी हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो, दो चेन लेंगे, एक दो, और इसे हम स्किप करेंगे इस फ्लावर को और हम यहाँ पर दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसी तरह से बनाते हुए पूरी रो कंप्लीट करेंगे। यहाँ पर सात डबल क्रोशिया के ऊपर हम सात डबल क्रोशिया बनाएंगे, यहाँ पर हम दो दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए एक डबल क्रोशिया हम इसके ऊपर बनाएंगे और दो यहाँ पर, दो यहाँ पर, फिर से सात डबल क्रोशिया बनाएंगे। यहाँ पर हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, दो चेन लेंगे और फिर यहाँ पर दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, जैसे हमने देखिए यहाँ पर बनाया है। देखिए इस तरह से, और यहाँ पर हमने ये दो चेन लिया। इस तरह से बनाते हुए राउंड कंप्लीट करेंगे। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो चुका है और इसमें हमने एक राउंड और बनाया है, जिसमें देखिए हमने यहाँ पर ये हमने दो चेन ली थी तो यहाँ पर हमने दो डबल क्रोशिया और बना लिया है, बाकी में हमने सिंपल एक एक डबल क्रोशिया बनाया है और इस तरह से हमने एक राउंड और कंप्लीट कर लिया था। तो देखिए इस तरह से अब हमने इसमें फ्रंट बैक और बाजुओं के डबल क्रोशिया डिवाइड किए हैं। तो ये देखिए इस यहाँ पर टोटल हमारे पास eight one seventy four double crochet थे, जिसमें हमने पचास आगे रखे हैं, पचास हमने पीछे रखे हैं, थर्टी सेवन हमने थर्टी सेवन दोनों साइड हमने बाजू में रखे हैं। इस तरह से one four one seventy four हमारे डबल क्रोशिया कंप्लीट हो गए हैं। अब हम इसमें देखिए अब हम इसमें दूसरा धागा ज्वाइंट करेंगे और यहाँ से हम जहाँ पर हमारा येलो धागा है वहाँ से हम इसमें दूसरा धागा ज्वाइंट करेंगे। देखिए ये जो हमारी थ्री की चेन है इसके अंदर ज्वाइंट करेंगे, तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन, धागा लेंगे और हम नेक्स्ट चेन में डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये हमने दो बना लिया है, फिर से नेक्स्ट चेन में जाएंगे, तीन बनाए, तीन हो गए, ये चार, फिर से नेक्स्ट में पाँच। इस तरह से देखिए हम हर एक चेन के अंदर एक एक डबल क्रोशिया बनाते हुए दूसरी साइड आएंगे, जहाँ पर ये देखिए हमने धागा बांधा हुआ है। ये हमारे पचास डबल क्रोशिया है, तो इन्हें हम यहाँ तक बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए बनाते हुए हम यहाँ तक आ गए हैं जहाँ पर हमने बाजू का निशान लगाया था। अब हम यहाँ पर छः चेन बनाएंगे, सॉरी पाँच चेन बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच, पाँच चेन बनाई है। अब हम इस भाग को स्किप करेंगे क्योंकि ये हमारी बाजू है और यहाँ पर हमने फिर से निशान लगाया है, धागा लेंगे और यहाँ पर हम डबल क्रोशिया बनाना स्टार्ट करेंगे। देखिए इस तरह से, और हर एक चेन के अंदर हम एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इस तरह से।
और बनाते हुए हम अब देखिए यहाँ तक बना लेंगे, जहाँ पर हमने ये निशान लगाया है। हर एक चेन के अंदर एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए राउंड हमारा बनकर कंप्लीट हो गया है। अब हम यहाँ पर फिर से पांच चेन बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच, पाँच हमने चेन बनाई है। और अब हम ये भाग स्किप करेंगे और जहाँ पर हमने थ्री चेन बनाई थी यहाँ पर हम देखिए एक, देखिए थर्ड चेन के साथ स्लीव स्टिच करेंगे, एक दो तीन, और ये हमारी देखिए थर्ड चेन है, इसमें हम स्लीव स्टिच करेंगे इस तरह से। एक दो चेन बनाएंगे और इसे हम टर्न करेंगे रॉन्ग साइड से। अब हम इसमें बनाएंगे, यहाँ पर हमने पांच चेन बनाई थी तो इसमें हम हर एक चेन के अंदर एक एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, sorry double half double crochet बनाएंगे। ये हमारी फर्स्ट चेन में बनाया हमने, धागा लेंगे, फिर सेकंड चेन में बनाया, फिर थर्ड चेन में बनाया, फिर फोर्थ चेन में, ये हमारी पांचवी चेन है, इसके अंदर बनाएंगे इस तरह से। अब हम धागा लेंगे और हम हर एक चेन में हम इसी तरह से हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। हर एक चेन में बनाते हुए हम यहाँ तक बना लेते हैं। देखिए राउंड हमारा बनकर कम यहाँ पर आ गए हैं। और अब हम इसमें ये हमारे पास पांच चेन है, इनमें भी हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये हमने फर्स्ट चेन में बनाया, फिर हम सेकंड चेन में बनाएंगे, ये थर्ड। देखिए ये हमने हर एक चेन के अंदर एक एक हाफ डबल क्रोशिया बना लिया है पांच चेन के अंदर। अब हम इसी तरह से ये राउंड कंप्लीट करेंगे, हर एक चेन के अंदर हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे और रो कंप्लीट करेंगे। इसके बाद देखिए हम इसी तरह से इसमें येलो धागा ज्वाइंट करेंगे, जिसमें हम पहले डबल क्रोशिया बनाएंगे येलो धागे से, फिर हम हाफ डबल क्रोशिया की रो बनाकर कंप्लीट करेंगे। जो हम हाफ डबल क्रोशिया की रो बनाएंगे वो हम रॉन्ग साइड से बनाएंगे और डबल क्रोशिया की रो हम सीधी साइड से बनाएंगे। इस तरह से बनाते हुए हम इसमें बाजू इसकी लेंथ कंप्लीट कर लेंगे और इसी सेम ऐसे ही हम इसकी बाजू बनाएंगे। दो रो हम ग्रीन की बनाएंगे, दो रो हम येलो की। तो मैं बाजुएं और ये पार्ट अपना लेंथ हम इसकी कंप्लीट कर लेते हैं, फिर आगे आपको दिखाएंगे कि इसका लुक बनकर कैसा आया है।
देखिए हमारा ये टॉप बनकर कंप्लीट हो चुका है और कंप्लीट होने के बाद देखिए इसका लुक कुछ इस तरह से आया है। ये हमने इसकी लेंथ कंप्लीट कर ली थी और इसके बाद हमने एक फ्रंट पोस्ट और एक बैक पोस्ट का इसमें हमने बॉर्डर बनाया है और बॉर्डर में हमने सात रो बनाकर इसकी कंप्लीट की है। और यहाँ पर लेंथ पे देखें तो देखिए जहाँ से हमने इसे डिवाइड किया था, यहाँ से काउंट करें तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। ग्यारह रो बनाकर हमने इसकी कंप्लीट की है। सेम ऐसे ही हमने देखिए ग्यारह रो बाजू में बनाई है और फिर हमने सात, देखिए सात रो का हमने इसमें ये बॉर्डर बनाया है। इस तरह से ये हमारा बनकर कंप्लीट हुआ है। देखिए दूसरी बाजू भी सेम बनाई है। और अब हम देखिए इस पे यहाँ पे लास्ट में गले पर किनारी करेंगे, वो किस तरह से बनाएँगे तो चलिए बनाते हैं। देखिए अगर आप चाहें तो इसमें सेम ऐसे फ्रंट पोस्ट और बैक पोस्ट का बॉर्डर बना सकते हैं, जिससे हमारा राउंड नेक बन जाएगा। लेकिन हम यहाँ पर हाफ डबल क्रोशिया की एक रो बनाएँगे, वो देखिए किस तरह से। देखिए कहीं से भी हम इसमें धागा ज्वाइंट कर लेंगे। यहाँ पर दो चेन बनाएँगे, एक दो, धागा लेंगे, नेक्स्ट चेन में जाएँगे, हाफ डबल क्रोशिया बनाएँगे। इस तरह से हाफ डबल क्रोशिया बनाया, फिर से धागा लेंगे, नेक्स्ट चेन में जाएँगे, यहाँ पर भी हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएँगे, फिर से नेक्स्ट चेन में हाफ डबल क्रोशिया। इस तरह हम हर एक चेन के अंदर एक एक हाफ डबल क्रोशिया बनाते हुए देखिए इस तरह से रो कंप्लीट करेंगे। देखिए इस तरह से बनाकर राउंड कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए एक किनारी हमने बनाकर कंप्लीट की है। अब हम इसके ऊपर एक येलो से बनाकर कंप्लीट करेंगे। सेम ऐसे ही हम इसमें एक सिंगल क्रोशिया की, सॉरी हाफ डबल क्रोशिया की रो बनाएँगे। देखिए किस तरह से, जहाँ से हमने धागा ज्वाइंट किया था सेम वहीं पर दोबारा ज्वाइंट करेंगे। एक दो चेन लेंगे, धागा लेंगे और आगे हम इसमें देखिए इस तरह से हाफ डबल क्रोशिया एक बार बनाया, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच बना लिया है। देखिए अब हम आगे क्या करेंगे, पाँच डबल हाफ डबल क्रोशिया बनाने के बाद धागा नहीं, धागा नहीं लेंगे और एक चेन में से निकालेंगे, फिर हम दूसरी चेन में से निकालेंगे। इस तरह से देखिए ये हमारे पास तीन लूप हो गए, इन तीनों को हम एक साथ कंप्लीट करेंगे। धागा लेंगे और फिर से हम यहाँ पर एक बार हाफ डबल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट में ये दो हो गए, फिर से बनाएंगे तीन, चार, पाँच। देखिए पाँच बार हो गया। फिर हम यहाँ पर एक बार बनाया, फिर हम दूसरी बार बनाएंगे। दो हो गया, दो लूप हो गए हमारे पास, इन्हें हम एक साथ कंप्लीट करेंगे। फिर से धागा लेंगे और फिर हम पांच बार बनाएंगे। इस तरह से बनाते हुए हम ये रो कंप्लीट करेंगे। देखिए रो हमारी बनकर कंप्लीट हो चुकी है और दोनों रो बनने के बाद देखिए इसका लुक कितना प्यारा बनकर आया है। अगर आप चाहें तो इसमें एक फ्रंट पोस्ट और एक बैक पोस्ट का बॉर्डर भी बना सकते हैं, लेकिन ऐसे भी बना हुआ बहुत ही प्यारा बना है। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.